दिल्ले के मुख्यमंत्री अर्विंदी केच्रिवान ने जानकारी दी कि कैबिनेट ने राष्टी राजधानी के वरिष्टनागरिकों के लिए मुफ्त तिर्थियात्रा योजना में आयोध्या की तिर्थियात्रा को जोडने को मनसूरी देती है इस दोरान के जुरिवान ने कहा कि मुख्या मंत्री तिर्थियात्रा योजना जो कोविड के कारण रुकी हुई थी उसे संभवता एक महीने के भीतर फिर से शुरू कर दिया जाएगा उन्होंने कहा कि अब आयुध्या को भी दिलिस्तरकार के तिर्थियात्रा योजना में शामिल कर दिया गया है वरिश्टनागरी का अपने साथ एक सदस्या और एक परिजन को भी ला सकते हैं आवेधन जमकर्णी वाले करमचारी ने बताए कि सबसे ज़ादा आवेधन पत्र आयुध्या मंदिर के लिए आ रहे हैं लोगों में कापी उस्सा है किस बार आयुध्या जाकर रामलला के दर्शन किये जाएंगे वही कुरूनकाल के प्रोटोकोल को भी फॉलो किया जाएगा जो भी व्यक्ति तिर्जियात्रा के लिए जाएगा उसके पास दूनों डोस की रिपोर्ट होनी चाहिए और एक स्वास्ते को लेकर किसी भी एक बीबिएस डॉक्टर से सर्टिफिकेट होना जाहिए से लिए अभी तक आप अभी तक के लाइफ में जाने पाएथ है इसके लिए भुक्तर द्रूर लगए गाई हम अधिया दर्शन के लिए जा रहे हैं नागेश्वर वगरा हमें पता लगा नैट के थूरू इनके कारे करताओं के थूरू तो हमने फॉम भराया है अब इस वारी आयोध्या को भी इसमें एड़ किया गया कि आयोध्या के भी दर्शन कराए जाएंगे तो आप कितने उत्स साइद है कि हम उस मंदिर के दर्शन कर पाएंगे नया बना है और अच्छा बना है उसका बहुत साथा क्रेज है बाकी जगे तो वैशनोदेवी जो बाकी तीर थे वहां हम लोग अपने से भी जा चुके हैं और और अधिया के नए दर्शन के विए से हमें ज्याद अच्छ बता दे कि स्तित योचन का लाब वही उठा सकते हैं जो दिल्ली के निवासी है आवेदन करड़िवाले के उम्रे जिस साल अपलाई कर रहे हैं उस साल एक जुन्मरी को 60 वर्ष की पूरी होनी चाहिए आवेदन करड़िवाले को केंद्रिय या राज्य या किसे इस्थानिय और रिकाई में करमचारी नहीं होना चाहिए आवेदन करता कि साल आना आएं तीन लाग से कम ही होनी चाहिए